नमस्कार दोस्तो यूटेवी नियोज 24 की एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जिसाई दोस्तो आप सभी को पता है कोरोना वाइरस की वज़े से लगवाग पिछले चार मेने से सभी चीज़ें पूरे भारत में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में बंद चल रही है और सबसे बड़ा जो नुक्सान हुआ है वो हुआ है क्रिकेट जगत को या दोस्तो पिछले चार महिने से कोई भी क्रिकेट का मैच नहीं खीला जा रहा है मगर दोस्तो फाइनली अब यह ऐसा लग रहा था कि क्रिकेट जो इंटरनेशनल क्रिकेट है वो दुवारा से स्टार्ट होने वाली है और आज इंडियन टाइमिंग के साफ से साड़े तीन बजे या दोस्तो दुपैर के साड़े तीन बजे से मैच स्टार्ट होने वाला थ इंग्लेंड वर्सिस वेस्ट इंडीस के बीच में तीन टेस्ट मैचों की सिरीज ती इसका ये पहला मैच था और ये साड़े तीन बज़े से स्टार्ट होने वाला था मगर जैसे ही मैच स्टार्ट होने वाला था टॉस होने वाला था टॉस से जस्ट पहले बारिस ने दम नहीं लिया और बारिस लगातार गिरती गई इस बज़े से टॉस भी नहीं हुआ है या दोस्तो अब यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ साड़े छे बच चुकी हैं मग अबी तक टॉस नहीं हुआ है और दोस्तो ऐसा लग रहा है मानो कि यह मैच बिलकुल कैंसिल होगा या दोस्तो यह पहला मैच जो पहला टेस्ट है यह बिलकुल कैंसिल होने वाला है ऐसी खबर आ रही है सूत्रों के हवाले से अगर दोस्तो आने वाले गंटे तक बारिस न पर पर इस मैच को लाइव देख सकते थे इंडिया में और अगर आप फोन की बात करें तो फोन पर एक एपली के सना आता है सोनी लिव अब उसको डाउनल करने के बाद इस मैच का आनद उठा सकते थे मंगर आप फाइनली ये मैच होनी राय केंसल होने की कगार पे खड़ा है वैसे दोस्तो आपके इसाफ से क्या होना चाहिए इतने दिनवाद क्रिकेट स्टार्ट हुआ है इस मैच को कैंसल कर देना चाहिए या फिर दोस्तो इस मैच को कल से दुबारा से कराना चाहिए अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताएं और अगर यह मैच हुआ तो कौन सी टीम इस मैच को जीतने वाली है और इस सीरीज को कौन सी टीम जीतने वाली है निंग लैंड या वर दोस्तो वेस्ट इंडीज अपनी राय नीची कमेंट में बताना बुलकूर न भूलें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किरकेट की खबर सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों फिलाले इस खबर में इतनी था तब तक के लिए अपना ख्याल रखियो देखते रहे यू टीवी निउस 24